जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग aci infocom कंपनी के ऊपर बात करेंगे। आज इस कंपनी ने अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट जारी किए हैं। ये रिजल्ट के ऊपर हम लोग बात करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि कंपनी ने जो नतीजे जारी किए हैं, अब इस नतीजों को लेकर कंपनी के शेयर प्राइस पर क्या असर पड़ेंगे। आइए वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ देखेंगे दोस्तों, कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई है आज, यानी कि 11 फरवरी को, और इसी मीटिंग में कंपनी ने अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट जारी किए हैं, जिसके बारे में अब हम लोग बात करेंगे। यहाँ आप देखिए, जो कंपनी ने जो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट जारी किए हैं उसके लिए मैंने यह फिगर बनाया हुआ है ताकि बातें आसानी से समझ में आए। आप देखेंगे क्वार्टर थ्री में कंपनी का रेवेन्यू नौ पॉइंट छः नौ लाख रुपए का हुआ है। सारे फिगर्स लाख में है दोस्तों। तो क्वार्टर थ्री में रेवेन्यू नौ पॉइंट छः नौ लाख रुपए का हुआ है, जो कि पिछले क्वार्टर में यानी कि क्वार्टर टू में नाइन पॉइंट नाइन जीरो लाख रुपए का हुआ था। और अगर साल भर पहले की बात करें, यानी कि पिछले साल के जो क्वार्टर थ्री के नतीजे आए थे उसमें आप देखेंगे तो ग्यारह पॉइंट सात सात लाख रुपए का हुआ था। यानी कि कंपनी का रेवेन्यू सालाना स्तर पर भी और क्वार्टरली स्तर पर भी उसमें रेवेन्यू में कमी आया है, गिरावट आया है। अब बात करें एक्सपेंसेस की, तो क्वार्टर थ्री में aci infocom ने आठ पॉइंट जीरो छः लाख रुपए खर्च किए हैं, जो कि पिछले क्वार्टर में नाइन पॉइंट जीरो छः लाख थे। और अगर साल भर पहले की बात करें तो नाइन पॉइंट फोर एट लाख रुपए कंपनी ने खर्च किए थे अपने बिजनेस पर, बिजनेस के एक्सपेंडेशन पर। तो यहाँ आप देख रहे हैं कि जैसे जैसे कंपनी के रेवेन्यू में गिरावट आया है, उसी तरह कंपनी के खर्चे में भी गिरावट आया है, सालाना भी और क्वार्टरली भी। तो जाहिर सी बात है कि जब आमदनी कम होगी तो खर्चे भी कम होंगे। अब बात करें पी ए टी अर्थात प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, इसको शुद्ध इन शुद्ध मुनाफा कहते हैं क्योंकि टैक्स वैक्स देने के बाद कंपनियों के पास बचता है। तो क्वार्टर थ्री में aci infocom ने वन पॉइंट नाइन जीरो लाख रुपए का प्रॉफिट कमाया है। वहीं पिछले क्वार्टर में सिर्फ पॉइंट एट फोर लाख रुपए का कंपनी को मुनाफा हुआ था। तथा साल भर पहले देखेंगे तो टू पॉइंट टू नाइन लाख रुपए का aci infocom को शुद्ध प्रॉफिट हुआ था। तो सालाना स्तर पर तो प्रॉफिट में थोड़ा सा कमी आया है, लेकिन हम देख रहे हैं कि क्वार्टरली स्तर पर कंपनी का प्रॉफिट थोड़ा सा बढ़ा है। अब बात करें ई पी एस, ई पी एस यानी कि अर्निंग पर शेयर, यह यह एक शेयर पर एक साल में कितना रुपया बढ़ा उसको बतलाता है। तो आप देखेंगे क्वार्टर थ्री में aci infocom का ई पी एस कुछ नहीं हुआ है, जीरो पॉइंट जीरो जीरो है, जो कि पिछले क्वार्टर में भी जीरो पॉइंट जीरो पैसा ही था। और अगर साल भर पहले देखेंगे तो जीरो पॉइंट जीरो वन पैसा के आसपास हुआ था। तो अगर ओवरऑल बात करें तो इस नतीजे को देखते हुए यह कहना बहुत मुश्किल है कि aci infocom कंपनी में कोई तेजी आएगी या शेयर प्राइस ऊपर की तरफ जाएगा। थोड़ा सा प्रॉफिट इंक्रीज हुआ है, बाकी रेवेन्यू तो कुछ नहीं बढ़ा है, अर्निंग पर शेयर भी नहीं बढ़ा है। इसलिए अगर आपके पास इस कंपनी में तगड़ा इन्वेस्टमेंट है तो सही समय देखकर उसको निकाल लीजिए, क्योंकि लॉन्ग टर्म के नज़रिए से इस कंपनी में ठहरना मुझे मुनासिब नहीं लगता है। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।